नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Mazid science पर। आज हम आपके लिए लेकर आए साइंस से जुड़े कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर जो कि आपसे आने वाले कंपटीशन एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। Most important question all competition exam. तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं फटाफट। दोस्तों आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, विटामिन सी का सर्वोत्तम स्रोत निम्न में से कौन सा है? दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर ए यानी आंवला। आंवला आपका विटामिन सी का सबसे महत्वपूर्ण स्रोत माना जाता है और विटामिन सी की खोज होलकट के द्वारा की गई थी। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर में गुर्दे का प्रमुख कार्य क्या होता है? दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर ए यानी शरीर से बेकार द्रव को बाहर निकालना मानव शरीर में गुर्दे का प्रमुख कार्य होता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसकी कमी से रतौंधी नामक रोग हो जाता है? दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर ए यानी विटामिन ए की कमी के कारण रतौंधी नामक रोग हो जाता है और विटामिनों की खोज फंक के द्वारा की गई थी और विटामिन ए का आविष्कार मैकुलम के द्वारा किया गया था, जबकि विटामिन सी का आविष्कार आपका होलकट के द्वारा और विटामिन बी का आविष्कार भी आपका मैकुलन के द्वारा किया गया था। और ऑप्शन नंबर डी है हमारा विटामिन डी, इसका आविष्कार आपका हॉपकिंस के द्वारा किया गया था। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, राइबोसोम पादप का भूमिगत प्रारूप निम्न में से कौन सा है? दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर ए यानी तना। राइबोसोम पादप का भूमिगत प्रारूप आपका तना होता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, चेचक के टीके का आविष्कार किसने किया था? दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर ए यानी एडवर्ड जेनर ने चेचक के टीके का आविष्कार एडवर्ड जेनर के द्वारा किया गया था। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, शरीर में कुल हड्डियों की संख्या कितनी होती है? दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर ए यानी 206 हड्डियां। शरीर में कुल हड्डियों की संख्या आपकी 206 होती है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, शरीर की सबसे लंबी अस्थि निम्न में से कौन सी होती है? दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर ए यानी फीमर या फिर जांघ की, जो कि आपके शरीर की सबसे लंबी अस्थि या फिर हड्डी होती है, जो कि मनुष्य की ऊंचाई का एक बटा चार भाग होती है। अगर इसकी कुल लंबाई की बात करें तो इसकी लंबाई लगभग 48 यानी 48 सेंटीमीटर के बीच तक पाई जाती है। अगर सबसे छोटी हड्डी की बात करें तो सबसे छोटी हड्डी आपकी स्टेपीज की हड्डी होती है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, शरीर में सबसे मजबूत हड्डी निम्न में से कौन सी होती है?
दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर ए यानी जबड़े की हड्डी, जो कि शरीर की सबसे मजबूती हड्डी होती है और सबसे बड़ी हड्डी आपकी जांघ की हड्डी, जिसको फीमर की हड्डी भी कहा जाता है, और सबसे छोटी हड्डी आपकी स्टेपीज नामक हड्डी होती है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हृदय एक मिनट में कितनी बार धड़कता है? दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर ए यानी बहत्तर बार। हृदय का जो आपका एक मिनट में बहत्तर बार धड़कता है और मनुष्य एक मिनट में सोलह से अठारह बार सांस लेता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, खून का लाल रंग निम्नलिखित में से किसके कारण होता है? दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर ए यानी हीमोग्लोबिन के कारण खून का जो आपका रंग होता है वह लाल होता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हीमोग्लोबिन निम्नलिखित में से यौगिक होता है। दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर ए यानी प्रोटीन का, हीमोग्लोबिन आपका प्रोटीन का यौगिक होता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, लाल रक्त कणिकाओं का जीवन काल लगभग कितना होता है? दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर ए यानी 120 दिन, जो कि आपका लाल रक्त कणिकाओं का जीवन काल होता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, रुधिर को थक्का जमाने में निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन सहायक होता है? दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर ए यानी विटामिन के, जो कि आपका रुधिर में थक्का जमाने में मदद करता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, रुधिर का तरल भाग निम्नलिखित में से कौन सा होता है? दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर ए यानी प्लाज्मा, जो कि आपका रुधिर का तरल भाग होता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, रक्त समूह में सर्वदाता और सर्व सर्वग्राही निम्नलिखित में से कौन से होते हैं? दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर ए यानी ओ तथा ए बी वर्ग के लोग रक्त समूह में सर्वदाता यानी ओ वर्ग के और सर्वग्राही यानी ए बी वर्ग के रक्त समूह के व्यक्ति सर्वग्राही पाए जाते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, पित्त निम्नलिखित में से किसके द्वारा उत्पन्न होता है? दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर ए यानी यकृत में पित्त आपका यकृत में उत्पन्न होता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वस्थ मनुष्य का रक्तचाप कितना होता है? दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर ए यानी 120 80, जो कि स्वस्थ मनुष्य का रक्तचाप होता है। और मनुष्य का एक मिनट में हृदय की धड़कन आपकी बहत्तर बार होती है, जबकि एक मिनट में सांस की लेने की अक्षमता मनुष्य की 16 से 18 के बीच में एक मिनट में यानी मनुष्य सांस लेता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, रक्त से अशुद्ध पदार्थों को अलग किसके द्वारा किया जाता है?
दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर ए यानी वृक्क या फिर किडनी के द्वारा। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, शरीर की सबसे बड़ी कोशिका निम्नलिखित में से कौन सी होती है? दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर ए यानी तंत्रिका तंत्र, जो कि शरीर की सबसे बड़ी कोशिका होती है, जबकि आपकी जांघ की हड्डी या फीमर की हड्डी आपकी सबसे बड़ी हड्डी होती है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाइड्रोफोबिया निम्नलिखित में से किससे संबंधित होता है? दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर ए यानी कुत्ते के काटने से, जो कि आपका हाइड्रोफोबिया संबंधित है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, वायरोलॉजी निम्नलिखित में से किससे संबंधित होती है? दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर ए यानी विषाणुओं के अध्ययन को वायरोलॉजी कहा जाता है, यानी वायरोलॉजी का संबंध आपका विषाणुओं के अध्ययन से है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, खून का थक्का नहीं जमना निम्नलिखित में से किसके कारण होता है? दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर ए यानी हीमोफीलिया नामक रोग के कारण आपका खून का थक्का नहीं जमता, जिससे थोड़ी सी चोट लगने पर मनुष्य का रक्त लगातार बहता रहता है और कुछ समय बाद मनुष्य की मृत्यु हो जाती है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, ट्रैकोमा एवं ग्लूकोमा रोग निम्नलिखित में से किससे संबंधित होता है? दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर ए यानी आंख से ट्रैकोमा एवं ग्लूकोमा रोग आपका आंखों से संबंधित होता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, जो आप सभी के लिए कृपया कमेंट करके जरूर बताएगा, मानव शरीर के किस अंग में हड्डियों की संख्या सबसे ज्यादा होती है? हमारे पास और ऑप्शन है मस्तिष्क में, छाती में, अंगुलियों में या कशेरुका में। दोस्तों, कमेंट करके जरूर बताएगा मानव शरीर के किस अंग में हड्डियों की संख्या सबसे ज़्यादा पाई जाती है। फिलहाल के लिए दोस्तों आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। यदि आपको यह वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए Mazid science को। वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का धन्यवाद।